नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य मिशन में दोस्तों निकाली गई हैं 2980 पोस्ट। ये स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत वैकेंसी निकाली जाती हैं दोस्तों। आप देखते होंगे साल में कम से कम दो बार इस टाइप के अधियाचन दोस्तों निकाले जाते हैं और ये संविदा टाइप से वैकेंसी होती हैं। एक एक करके दोस्तों इस पे बात करेंगे। अगर आप भी पूरी योग्यता को पूरा करते हैं दोस्तों तो इस वैकेंसी में आप भी फॉर्म डाल सकते हैं। पूरी डिटेल आपको हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो फॉर्म इसके स्टार्ट हो चुके हैं दोस्तों 21 जनवरी से और फॉर्म की अंतिम तिथि रहेगी 4 फरवरी। फीस की बात करें तो दोस्तों किसी भी कैटेगरी से कोई पैसा नहीं लिया जाएगा, यानी कि ऑनलाइन माध्यम से आपको फॉर्म भरना है और कोई भी फीस आपको पे नहीं करनी है। लिंक वगैरह हम सब डिस्क्रिप्शन में दे देंगे या फिर आप सरकारी रिजल्ट पे जाकर भी इस वैकेंसी को देख सकते हैं। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई कि पद कितने हैं और कब से इसके ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होने वाले हैं। पदों की बात करें तो दोस्तों अलग अलग टाइप से यहाँ पर पद निकाले गए हैं। देखिए दो तरह के मुख्य तौर पे पद है दोस्तों यहाँ पर, टेक्निकल और एक पद है यहाँ पर नॉन टेक्निकल। तो नॉन टेक्निकल वाले पद में भी काफी सारी वैकेंसी देखने को मिलेंगी। अब यहां से जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये देखिएगा पूरा, है ना, प्रयोगशाला तकनीशियन, है ना, ये जो पद निकाले गए हैं इनके लिए जो योग्यता रखी गई है चिकित्सा प्रयोगशाला प्रौद्योगिकी में एमएलटी या विज्ञान में इंटरमीडिएट के साथ चिकित्सा प्रयोगशाला में डिप्लोमा यानी प्रौद्योगिकी में आप डिप्लोमा पूरा करते हो, ठीक है ना। और वहीं राज्य चिकित्सा संकाय में पंजीकरण होना भी आपका डिप्लोमा जरूरी है। एक तो योग्यता वाला पद रहेगा दोस्तों यहां पर ये, ठीक है। दूसरे पद पे आ जाते हैं दोस्तों जो कि पद रहेंगे जिसमें एक सौ पिचहत्तर, छह, दो सौ तिरानवे काफी सारे पद यहां पर देखने को मिलेंगे। सेम दोस्तों यहां पर भी योग्यता आपको रखनी है एमएलटी, है ना, ट्वेल्थ के साथ एमएलटी या फिर डिप्लोमा है आपके पास और साइंस से आपने बीएससी वगैरह किया हुआ है, ये भी दोस्तों यहां पर चल जाएगा। पद पे आते हैं दोस्तों एनटीईपी वाला जो पद है इस वाले पे बात करते हैं, वरिष्ठ उपचार पर्यवेक्षक, है ना, यहां पर दो सौ तिरानवे पद हैं दोस्तों इसके। तो इसके लिए योग्यता थोड़ी सी अलग मांगी, दो महीने का कंप्यूटर सर्टिफिकेट मतलब ट्रिपल सी अगर आपके पास है तो काम चल जाएगा। उसके साथ टू व्हीलर ड्राइविंग लाइसेंस मतलब मोटरसाइकिल चलाने का जो लाइसेंस होता है वो आपके पास अगर है तो आप इस पोस्ट के लिए दोस्तों आवेदन दे सकते हैं, ठीक है ना। साथ ही साथ ग्रेजुएशन की डिग्री, है ना, या सैनिटरी इंस्पेक्टर का कोर्स आपने किया है, सैनिटरी इंस्पेक्टर का कोर्स नहीं भी किया है तो ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ठीक है ना। चाहे वो बीए है, बीकॉम है, बीएससी कुछ भी है, ग्रेजुएशन की डिग्री, ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट और मोटरसाइकिल चलाने के लिए जो लाइसेंस बनवाया जाता है आरटीओ से वो आपके पास होना चाहिए, तब दोस्तों आप दो सौ तिरानवे पोस्ट के लिए आवेदन दे सकते हैं। बाकी जो पोस्टें हैं वो दोस्तों मेडिकल से जुड़े हुए छात्रों के लिए, जो एमएलटी, बीएमएलटी, डीएमएलटी करते हैं उन लोगों के लिए दोस्तों ये वैकेंसी रहने वाली है। इसका आप डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो सारी चीजें आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। शॉर्ट जानकारी के माध्यम से हम आपको ये बताना चाह रहे हैं जिससे कि आपको एक जानकारी मिल सके और आप इस फॉर्म को भरने का मूड बना सकेंगे।
उसके बाद दोस्तों एक पद और है यहाँ पर वरिष्ठ क्षय रोग प्रयोगशाला पर्यवेक्षक का, ठीक है ना। तो यहाँ पर मांगा गया मेडिकल लेबोरेटरी अर्थात वही एमएलटी या फिर डीएमएलटी, है ना, अलग अलग संकाय में आप हो सकते हैं, तब भी दोस्तों आप इसमें फॉर्म डाल सकते हैं। साथ ही साथ टू व्हीलर ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पर होना जरूरी है ना, दो महीने का कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी आपके पास होना जरूरी है इस एमएलटी के साथ, ठीक है ना। वो पर्यवेक्षक वाली जॉब थी, उसमें दोस्तों एमएलटी बीएमएलटी का कोई भी सीन नहीं है। तो इतनी बात आपको पता चल गई कि योग्यता किस पोस्ट के लिए क्या रखी गई है। उनतीस सौ पद हैं दोस्तों, ज्यादातर पद जो है वो टेक्निकल वाले हैं, नॉन टेक्निकल वाले दो सौ तिरानवे पद जो कि अभी आपने देखे थे। चलिए देखते हैं इसकी चयन प्रक्रिया का आधार क्या रखा जाएगा, थोड़ा सा उस पर भी बात कर लेते हैं। ये इसका दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, यहाँ पर बताया गया है कि आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है। देखो साफ साफ लिखा हुआ है उनतीस सौ कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी, अर्थात उनतीस सौ प्लस जो वैकेंसी है ये संविदा की वैकेंसी। किस पोस्ट के लिए कितना मानदेय आपको दिया जाना है साफ साफ दोस्तों लिखा हुआ है, ठीक है ना। जैसे लैब टेक्नीशियन है ना, तो ये अलग अलग टाइप की जो वैकेंसी है अलग अलग कैटेगरी में, उनके लिए क्या क्या सैलरी दी जा रही है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अट्ठारह हज़ार एक सौ पचास, कुछ के लिए पंद्रह हज़ार है, कुछ के लिए सत्रह हज़ार है। तो अलग अलग वैकेंसी दोस्तों अलग अलग हिसाब से यहाँ पर सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है आप लोगों को। तो यहाँ से अच्छे से देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं या फिर हम टेलीग्राम ग्रुप में डाल देंगे, वहां से भी आप पढ़ पाएंगे इसको, ठीक है ना। अच्छा, अप्लाई ऑनलाइन करने की जो तिथि है दोस्तों हमने बता दी, इक्कीस जनवरी से चार फरवरी तक आप ऑनलाइन कर पाएंगे इस फॉर्म को। आगे आ जाते हैं कि सिलेक्शन का आधार क्या रहने वाला है, योग्यता वगैरह के बारे में दोस्तों हम आपको बता चुके हैं, है ना। अब डिटेल में अगर आपको जानना है तो आप इसके नोटिफिकेशन को अच्छे से रीड करिएगा। हम देखते हैं दोस्तों इसमें जो एग्जाम वगैरह होना है, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा। तो सिलेक्शन के प्रोसेस पे आ जाते हैं क्योंकि ये जानना हमको बहुत ज़्यादा जरूरी। तो यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है कि आपका जो पेपर होगा वो कंप्यूटर बेस्ड पेपर होगा दो घंटे का, ठीक है ना। कंप्यूटर में पेपर कराया जाएगा और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग जैसी चीज नहीं रखी जाएगी। सौ नंबर का पेपर होगा आपका, मतलब सौ क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाने हैं, ठीक है ना। उनका क्राइटेरिया क्या रखा जाएगा तो वो यहां पर बताया गया कि जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी वालों के लिए क्या है ना, मिनिमम तैंतीस परसेंट लाने जरूरी है, मतलब सौ नंबर का पेपर होगा तो जनरल कैंडिडेट और ईडब्ल्यूएस के जो कैंडिडेट हैं उनको तैंतीस अंक लाने जरूरी हैं। ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उनको सौ में से तीस नंबर लाने जरूरी हैं और एससी और एसटी पीडब्ल्यूडी के जो कैंडिडेट हैं उनको चौबीस नंबर लाने जरूरी हैं। ये मिनिमम कट ऑफ है दोस्तों। इसके बाद जो बच्चे अगर ज़्यादा क्वालिफाई हो जाते हैं, पोस्ट से ज़्यादा बच्चे क्वालिफाई होते हैं, तो फिर मेरिट के आधार पे बच्चों का सिलेक्शन किया जाएगा। ये बात आप अच्छे से जानते होंगे, ठीक है ना। एक अनुपात तीन के अनुपात में बच्चों को पास किया जाएगा, मतलब एक सीट के लिए तीन बच्चे, अर्थात उनतीस सौ वैकेंसी, तो आप मान के चलिए लगभग नौ हज़ार बच्चे यहाँ पर पास किए जाएंगे। फिर उनका फॉर्मेलिटी टाइप से कुछ इंटरव्यू होता है यहाँ पर और फिर बच्चों का सिलेक्शन कर लिया जाता है। तो आपको यह भी पता चल गया कि इसमें सिलेक्शन का आधार क्या है, आपको ये पता चल गया कि किस पोस्ट के लिए क्या योग्यता है। और अगर आप जानना चाहते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस जिले में कितनी वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पर जिले वाइज भी वैकेंसी का ब्यौरा दे रखा है। देखिए आप देख सकते हैं आगरा में है ना कितनी वैकेंसी खाली है, तो नौ वैकेंसी खाली है यहाँ पर बता रहा है। नेशनल प्रोग्राम के लिए पांच वैकेंसी खाली है।
है ना, एनटीईपी के लिए 9 वैकेंसी हैं और एस टी एल एस के लिए जो है वो 5 वैकेंसी। तो अलग अलग जिस भी जिले में है आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं कि आपके जिले में कितनी वैकेंसी निकाली गई है। तो ये दोस्तों इसका बिल्कुल डिटेल नोटिफिकेशन, आप इसको अच्छे से रीड करिएगा फॉर्म भरने से पहले। फॉर्म की कोई फीस नहीं ली जाएगी आपसे, जो भी आप साइबर कैफे पे जाएंगे वो साइबर कैफे वाला जो आपसे चालीस पचास रुपये लेगा वही फीस आपको दोस्तों यहाँ पर देनी होगी, या फिर आप इसको मोबाइल से कंप्यूटर से खुद भी फुलफिल कर सकते हैं अगर आपकी योग्यता पूरी करते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो दोस्तों में शेयर करिएगा, फॉर्म को अच्छे से कंप्लीट करिएगा। कोई भी आपको इशू आता है, कोई प्रॉब्लम आपको हो रही है तो आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं, उसका निस्तारण करने की हम कोशिश करेंगे। चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब करके आप हमारे साथ जुड़ भी सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।